ये है लाल चीटी का नाacji है इसको घर लेकर जाया जाएगा और वहां चटनी में नहीं होता है यह बोलके उसका खाना चालू किया जैसे देशी दवाई हिसाफ से उसको खा रहे हैं उसका परियोग अभी तक से कर रहे हैं शरीर की म्यूनिटी बढ़ाने के लिए इनका कहना है कि चीटी की चटनी खाई जाती है कि मैं तो प्यूर वेजी टेरिन हूं मैं तो यह नहीं खा सकता पर मेरी टीम में मेरे साथी है मोहन वो बड़े एकसाइटेड है इसको खाने के लिए उनको चीटी की चटनी खिलवाएंगे हमारे अदर ते बड़ा खौफ रहता था इसका कि कोई डंक ना मार ले इसमें से कोई डंक भी मार लेता है क्याता है क्या का मू के अंदर यह देखिए यह लाल चीटिया है सारी कुछ एक जिन्दा भी है इनमें और यह जो सफेद सफेद हैं इनके अंडे हैं इन सब की अभी चटनी बनने वाली है अभी आप जो सामने देख रहे हैं इसमें लेसुन अदरक और मिर्च को पीसा जा रहा है यह देखिए जो पीसी गई उसके अंदर चीटी गई दीदी इसमें तो कुछ जिन्दा चीटिया भी है और यह काटेंगे तो मतलब फिर वह चुबन सी या जलन सी नहीं होती है फाक्ट यह है कि चीटिया भी आप पेफ्ट बनने वाली है यह देखे नमक डाला जा रहा है इसमें मुझे बतागे कैसा लग रहा है आपको देखे गबराहट हो रही है और से गबराहट कपकपा हाँ सब रहा है और से नॉर्मल वेजिटेरियन आदमी को रहा है यह देखे चीटी की चट्नी यानि चापड़ा तयार हो चुका है महन मेरे साथ खड़े है महन इसको चकर चलो अब चाहत है नहीं में देख रहा था है क्लेक कौन सा है चलो अच्छे जडि अच्छे दर बूरा तोड़ा और दादा लो ना बतानी चलेगा ठीक करना ना अ चलो जो चेक करना को दो कि इसको क्षावन न चाहुगे तो वो खा सकता पूरी को इसको गहा रोटी के साथ好像 रोटी में ya